Sadhguru ने एक वीडियो में बोला था कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता। अब ऐसा क्यों है कि एक हाईली स्पिरिचुअल बीइंग वो ऐसी बात करेगा, ऐसी हमारी फंडामेंटल लॉज के बारे में बात करेगा, बोलेगा कि वो काम नहीं करता। एक्चुअली जिस एंगल से Sadhguru आ रहे थे, जो चीज समझा रहे थे, वो वो ये बोल रहे थे कि आप अपनी लाइफ में कुछ अट्रैक्ट नहीं करते। वो एक्चुअली बोल रहे थे कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता, पर Law of Resonance काम करता है। तो क्या होता है Law of Resonance? एक्चुअली जो सारे वीडियोस मैंने इस चैनल पे डाले हैं वो सब कुछ Law of Resonance के बारे में है। पर लॉ ऑफ अट्रैक्शन हम इसलिए यूज करते हैं कि ये बहुत ही कॉमन वर्ड है। पर अगर मान लो लॉ ऑफ अट्रैक्शन वर्ड नाम की कोई चीज ही नहीं होती, क्या ये लॉ होती? मान लो ग्रेविटी जो वर्ड है, जो हम जानते हैं ग्रेविटी, अगर ग्रेविटी नाम का वर्ड नहीं होता तो ये काम नहीं करता? जरूर करता। वो तो हमने उसको नाम दिया है, वो लेबल दिया है। अब आप उसको लॉ ऑफ अट्रैक्शन बोल लो, what goes around comes around बोल लो, कर्मा बोल लो, कुछ भी चीजें बोल लो, है एक्चुअली में एक ही चीज वो। और वो चीज क्या है कि जो आप हो वो आपके पास वापस आएगा, जो आप हो वो आपके पास वापस आएगा। What you are is what you attract. अब Law of Resonance का मतलब ये है कि जो वाइब्रेशन में आप हो, जैसी वाइब्रेशन में आप हो, वैसे ही सिचुएशंस आप अपनी लाइफ में लेकर आओगे। ध्यान रखिए, दो चीजें होती है, एक होता है टाइम और एक होता है स्पेस। अब ये दोनों चीज, टाइम, स्पेस और मैटर, एक्चुअली तीन चीजें हैं। टाइम, स्पेस और मैटर से ये सारी की सारी दुनिया बनी हुई है। पर ये जो टाइम और स्पेस है वो और कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपका परसेप्शन है, सिर्फ और सिर्फ आपका परसेप्शन है, सिर्फ और सिर्फ आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो क्रिएट करता है। टाइम, टाइम एक्चुअली अगर आपकी कॉन्शियसनेस यहां पर है और अभी बदल जाती है कॉन्शियसनेस, जो डिफरेंस है इन दोनों में, वो चीज जो डिफरेंस को हम बोलते हैं कॉन्शियसनेस। मान लो अगर आपने बुक उठाई और बुक पढ़ना चालू की तो एक पॉइंट ऑफ व्यू आपका ये था, उसके बाद एट the end आपका पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट, आपकी कॉन्शियसनेस चेंज हो गई। इनफैक्ट आपकी कॉन्शियसनेस हर एक सेकंड चेंज होती रहती है। एक्चुअली जो सेकंड है वो आपकी कॉन्शियसनेस चेंज होने के कारण आया है। एक्चुअली टाइम जो है वो क्रिएशन है आपकी खुद की। अब ये थोड़ा टॉपिक है, मैं अलग वीडियो में समझाऊंगा। दूसरी चीज है स्पेस। स्पेस क्या होती है?
स्पेस बिल्कुल नहीं होती, स्पेस तो सिर्फ सिर्फ हमारी बनाई हुई चीज़ है। और स्पेस तभी होती है जब भी कभी आसपास चीज़ें होती हैं। अगर आसपास ऑब्जेक्ट्स नहीं होते, अगर मैटर नहीं होता, मैटर मान लो बिल्कुल नहीं होता, ये अर्थ नहीं होता, ये स्पेस नहीं होता, तो आप कहाँ पर हो? आप कहीं पे भी नहीं हो, आप नोवेयर हो। जहाँ पर वो ऑब्जेक्ट आ जाता है वहाँ पर वो स्पेस क्रिएट हो जाती है। तो स्पेस भी आपकी क्रिएशन है। तो ये बोल सकते हैं कि ये टाइम और स्पेस और ये मैटर, ये सब कुछ आपका परसेप्शन है। एक तरीके से ये भी बोल सकते हैं कि ये सब कुछ आपके माइंड में चल रहा है। अब इसका मतलब है जब कभी लोग बोलते हैं कि सब कुछ मोह माया है, सब कुछ मोह माया इसलिए है क्योंकि सब कुछ तो अटैचमेंट है, हमारा अटैचमेंट है इन चीजों से, और ये चीजें जो हैं ये सिर्फ और सिर्फ इल्यूजन है। तो ये सारी की सारी चीजें बनती हैं एक चीज से, और वो है एनर्जी। अब वो एनर्जी हर किधर है, इनफैक्ट आप भी खुद एनर्जी से बने हुए हो। अगर एनर्जी हर किधर है तो हमको उस एनर्जी को अट्रैक्ट करने की जरूरत ही नहीं है। हमको सिर्फ और सिर्फ उसकी वाइब्रेशन मैच करनी है, उसकी वाइब्रेशन मैच करनी है, वैसी टाइप की सिचुएशन हमारी लाइफ में होगी। अगर आप फियर में हो, अगर आप डर रहे हो कोई कोई चीज से और उसके बाद कोई एक्शन नहीं उठा रहे हो, आप इसी वाइब्रेशन पे अटके हुए हो, तो आपको वैसे ही टाइप के रिजल्ट्स मिलते रहेंगे। अगर आप लव वाइब्रेशन में हो तो आपको लव वाली चीज मिलेगी, आपकी लाइफ में लव आएगा, आपकी लाइफ में जॉब आएगी, आपकी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी आएगी। ये याद रखिए कि ये जो ग्रीन है, एनलाइटनमेंट, पीस, जॉय, लव और रीजन, ये कभी भी अगर आपकी लाइफ में आता है तो आपकी लाइफ में होता है एक्सपेंशन, आपकी लाइफ में वो चीजें जुड़ जाती हैं, अट्रैक्ट करते हो। ये होते हैं एट्रीब्यूट्स पॉजिटिव थॉट के, पॉजिटिव इमोशंस के। तो Law of Resonance ये बोलता है कि आप रेजोनेट करते हो, आप रेजोनेट करते हो, आप एक तरीके से उस चीज की को अट्रैक्ट करते हो। अट्रैक्ट भी नहीं, आप एक तरीके से उसको अपनी लाइफ में ऑटोमेटिकली लेकर आ रहे हो, आप अलाउ कर रहे हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, आप उसको अलाउ कर रहे हो। अलाउ इसलिए कर रहे हो क्योंकि आपने उसकी फ्रीक्वेंसी मैच कर ली है। तो ये है चीज, जब भी कभी आप कोई भी टेक्निक करते हो, ये याद रखिए, हर कोई क्वेश्चन ये पूछता रहता है, अलग-अलग वेज में पूछता है कि मैंने ये टेक्निक की, वो टेक्निक की, ये की। आपने कौन सी वे में की वो टेक्निक? अगर आप एफर्मेशंस वांटिंग में कर रहे हो कि प्लीज मुझे वो जॉब मिल जाए, प्लीज वो लड़का या लड़की मेरी लाइफ में आ जाए, तो आपकी लाइफ में कुछ चेंज नहीं होगा। इनफैक्ट आप और वांटिंग क्रिएट करते रहोगे क्योंकि आप उसी वाइब्रेशन पे अटके हुए हो। उसी वाइब्रेशन पे अटके रहोगे तो आप Law of Resonance के कारण उसी डब्बे में बंद होंगे। ये डब्बे में सारी की सारी एनर्जीज हैं, सारी की सारी एनर्जीज हैं इस डब्बे में, पर आप उस डब्बे में सिर्फ वो ही वाइब्रेशन देख पाओगे, वो ही सिचुएशन देख पाओगे, वो ही टाइम और प्लेस देख पाओगे, टाइम प्लेस और मैटर देख पाओगे जो आपकी वाइब्रेशन अट्रैक्ट करती है। इसलिए, इसलिए Sadhguru ने अपने वीडियो में बोला कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन नाम की कोई चीज नहीं होती। इनफैक्ट वो ये बोलते हैं कि अगर आप मैग्नेट को लेकर आ जाओ तो वो कई बार अट्रैक्ट नहीं करेंगे बट रिपेल करेंगे, क्योंकि अगर नॉर्थ पोल और नॉर्थ पोल आपने एक साथ में लेकर आए तो same poles repel, opposite attract. तो इसलिए लॉ ऑफ अट्रैक्शन थोड़ा बहुत वर्ड जो है वो कई बार मैच नहीं होता जो हम यहां पर समझाना चाहते हैं। ये जो लॉज हैं, ये यूनिवर्स की लॉज हैं, इनका कोई एक्चुअल नाम नहीं है, नाम तो हमने रखा है। अब कई बार हम उसको नाम रखते हैं तो वो कई बार नाम काम नहीं करता। कई बार कोई एग्जाम्पल दूंगा मैं अभी यहां पर इस वीडियो में, तो वो कुछ कुछ लोगों की लाइफ में वो काम नहीं करेगा, क्योंकि हर किसका नजरिया अलग है। इसलिए कोई भी नाम दे दो आप, कुछ भी कर दो, काम आपका एक ही है। आप अभी कौन सी वाइब्रेशन में हो, अभी इस मोमेंट पे कौन सी वाइब्रेशन पे हो। ये मत सोचिए कि अगले दिन मैं कौन सी वाइब्रेशन में उठूंगा, कि जब मैं ये अपनी मेडिटेशन करूंगा तब मेरे को ये वाइब्रेशन में होना चाहिए, या मैं अपने एफर्मेशंस करूंगा मुझे वो वाइब्रेशन में होना चाहिए, या मैं सारी की सारी जो चीज़ें करूंगा मैं मुझे वो वाइब्रेशन में होना चाहिए। उसकी बात मत करिए क्योंकि वो फ्यूचर में है। क्योंकि जब भी कभी आप फ्यूचर में सोच रहे हो, जब भी कभी आप फ्यूचर की सोच रहे हो बहुत ज़रा और बोल रहे हो कि मुझे ये वाइब्रेशन रखनी है आगे चल के, पर अब अभी के मोमेंट पे ध्यान नहीं दे रहे, तो आप कौन सी वाइब्रेशन में हो? आप हो वापस वांटिंग में, क्योंकि आप अपनी फ्यूचर की वाइब्रेशन इसलिए चेंज करना चाहते हो क्योंकि आपकी लाइफ में अभी इस मोमेंट पे वो चीज़ नहीं है। पर जैसे ही आप अपनी वाइब्रेशन लिफ्ट करोगे, एक्सेप्टेंस में आओगे, जैसे ही एक्सेप्टेंस के बाद आप लव वाइब्रेशन में आओगे, आपको मतलब ही नहीं है वो अगर आपकी लाइफ में वो चीज़ है या नहीं है, क्योंकि आपकी वाइब्रेशन रेज हो गई। तो ये है पैराडॉक्स। आपको जो चीज़ें चाहिए आपको लगता है वो आपको खुश करेंगी, पर आपका खुश होना पहले ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए कई सारे लोग बोलते हैं कि अगर वो मेरी लाइफ में वो चीज़ आ जाए तब मैं खुश होऊंगा, अगर मेरी लाइफ में वो लड़की आ जाए तब मैं खुश होऊंगा। पर तो पैराडॉक्स ये है, ये साइकिल ऐसी है कि पहले आपको खुश होना पड़ेगा और बिना रीजन के खुश होना पड़ेगा। रीजन आपको खुद क्रिएट करना पड़ेगा, रीजन आपको खुद क्रिएट करना पड़ेगा। क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है, आप न्यूट्रल सिचुएशन पे हो, न्यूट्रल सिचुएशन में आप फिर एक्सेप्टेंस में आते हो, अपनी सिचुएशन को एक्सेप्ट करते हो, हाँ मानता हूं कि मेरी लाइफ में ये चीज़ें खराब है, ये चीज़ें खराब है, पर मेरी लाइफ में वो चीज़ पॉजिटिव है। आपने रीज़न क्रिएट किया, आपने एक रीज़न क्रिएट किया।
ये रीज़न जो है, ये रीज़न जो है आपकी लाइफ में ही वो चेंज ला पाएगा। आपको ये एक्सेप्टेंस लानी पड़ेगी अपनी लाइफ में कि कहाँ पर हो आप, कौन सी चीज़ में हो, कौन से कौन से दलदल में फंसे हुए हो। उस दलदल से निकलने के लिए आपको अपनी लाइफ में रीज़न क्रिएट करना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ें मेरी लाइफ में चल रही हैं, कौन सी चीज़ों के लिए मैं ग्रेटफुल हूँ, कौन सी चीज़ें मेरी लाइफ में आज मेरी लाइफ में इंपैक्ट डाल रही हैं जो दूसरों की लाइफ में नहीं है, और मैं उनको ध्यान ही नहीं दे रहा और उन चीज़ों पे ध्यान दे रहा हूँ, उन चंद चीज़ों पे ध्यान दे रहा हूँ जिसके कारण मैं इस लाल में फंसा हुआ हूँ। तो दोस्तों, सिंपल सा फंडा है, कोई भी नाम दे दो आप इसको, बात यह है कि आप अभी कौन सी वाइब्रेशन में हो, कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली टू, क्योंकि अनकॉन्शियसली आपका माइंड जो है वाइब्रेशन भेजता रहता है जिस पर आपका ध्यान भी नहीं जाता। तो अगर आपको अपनी अनकॉन्शियस वाइब्रेशन पे ध्यान देना है तो मेरे शैडो वाले प्लेलिस्ट पे जाइए और उसमें सारे वीडियोस देखिए, क्योंकि वो आपके लिए आई ओपनर होंगे। अगर आपकी लाइफ में रिजल्ट्स नहीं आ रहे, आप अटके हुए हो कोई सिचुएशन पे, तो मोस्ट लाइकली रीज़न ये है कि आपने कोई अनकॉन्शियस बिलीफ रख रखी है अपने माइंड में, जिसके कारण वही सेम पैटर्न्स रिपीट होते हुए आ रहे हैं। सो, अगर दोस्तों, अगर आपके पास कोई कमेंट्स हैं या कोई सजेशंस हैं या आप चाहते हो कोई मैं आने वाले टाइम में कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो डालूं, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पोस्ट कीजिए और ज़रूर मेरे Instagram चैनल पे जाइए और उस पर आप देखिए मैंने कुछ और वीडियोस डाले हैं और मैं आने वाले टाइम पे और भी सारे वीडियोस लाता रहूँगा उस पर भी। Thank you everyone everyone.